हेलो फ्रेंड्स, मैं रेनू अपने चैनल easy knitter पर आप सभी का स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए ये मल्टी कलर का knitting pattern लेकर आई हूँ। इसको आप टू कलर में भी बना सकते हैं और बची बची ऊन का यूज़ अगर करना है तो ये मल्टी कलर में भी बना सकते हैं। इसको बनाने के लिए हमने फंदे किस हिसाब से लेने हैं, सबसे पहले हम वो देखते हैं। ये जो design है, ये फ्लावर जो है, ये सात फंदे का फ्लावर है, बीच में हमने पाँच फंदे का गैप लिया हुआ है। और इसके लिए जो हम एस स्टिच रखेंगे वो हम दो रखेंगे एस स्टिच। तो ये देखें फंदे किस हिसाब से हम लेंगे। ये दो एस स्टिच, सात फंदे का हमारा ये फ्लावर, फिर पाँच फंदे का गैप, फिर ये सात फंदे का फ्लावर, पाँच फंदे का गैप, सात फंदे का फ्लावर, और इस तरह से करते करते एंड में प्लस दो एस स्टिच। तो ये फंदे हमारे हो जाएँगे, ये देखें बारह फंदे के मल्टीपल आएँगे और यहाँ पर सात और दो ये स्टिच, दो ये स्टिच, ट्वेल्व के मल्टीपल प्लस इलेवन फंदे। तो हमारे फंदे अगर हम नॉर्मल भाषा में बोले तो ट्वेल्व के मल्टीपल माइनस वन, जैसे बारह इंटू टू चौबीस, एक माइनस करेंगे तो तेईस। ट्वेल्व के मल्टीपल थ्री कर कर थर्टी सिक्स माइनस एक करेंगे तो थर्टी फाइव। इस तरह से हमने फंदे डालने हैं। ये जो design है हमने ये थर्टी फाइव फंदों के साथ बनाया हुआ है। अब इसी को मैं आपको ट्वेंटी थ्री फंदों के साथ बनाना बताऊंगी। सबसे पहले हमने बॉर्डर बना लिया और बॉर्डर बनाने के बाद जिस भी कलर से हमने design डालना है उस कलर को हमने इसमें ज्वाइन कर देना है। ये जो हमारा design है, ये जो हम कलर लगा, ये भी चार सिलाई का है और जो बीच में हम गैप लेंगे वो भी हमारा चार सिलाई का है। शुरू का गैप हमने ये दो सिलाई का रखा है, ये आपकी इच्छा पर है, इसे भी चार सिलाई आप बना सकते हैं। अब ये देखें design की चार सिलाइयाँ हम बनाते हैं। फर्स्ट रो चल रही है design की, पहली सिलाई सारे फंदे हम सीधे बनाएंगे। जितने भी फंदे हमारे पास सिलाई में होंगे सबको हम सीधा बना लेंगे। ये देखें पहली सिलाई पूरी सीधी। अब ये आ गई हमारी दूसरी सिलाई। दूसरी सिलाई पर हमने क्या करना है, ये देखें ये फंदा हमने पहला उतारा, ऊन को हम पीछे ले गए, एक फंदा ये सीधा बनाया हमने। सीधे हमारे सारे ही फंदे बनेंगे, पर अब ये फ्लावर वाले फंदे हमारे डबल बल के साथ बनेंगे। ये देखें इस तरह से। अब ये हमारे सात फंदे डबल बल के साथ। ये देखें तीन, चौथा फंदा, एक बार ऊन हमने ऐसे ली, फिर ऊन को एक बार और घुमा लिया। चार, पाँच, छ और ये सात। फिर ये गैप वाले फंदे सिंपल सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर ये फ्लावर वाले सात फंदे, एक बार, फिर ये दूसरी बार, दो बल हो गए, एक, दो एक दो एक, दो, इस तरह से ये डबल बल के साथ ये देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ और ये सात, ये देखें। फिर दोनों स्टिच, एक ये सीधा आगे ऊन कर कर लास्ट में ये उल्टा। अब design की आ गई हमारी तीसरी सलाई। अब ये देखें, ये भी सीधी बनेगी। पहली सलाई भी हमारी सीधी बनी, दूसरी सलाई भी हमारी सीधी बनी है और ये तीसरी सलाई भी हमारी सीधी बनेगी। स्टिच उतारा हमने, दूसरा फंदा ये सीधा बनाया। अब ये देखें, ये जो हमारे सात फंदे हैं डबल बल वाले, इनको अब हमने खोल लेना है। दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। ये सातों फंदे हमने खोल लिए। ये देखें, सात फंदे हमारे पास सिलाई में, ऊन को आगे कर लिया और ये सातों फंदों को इस तरह से ले लिया। ये एक बार एक फंदा बन गया, दूसरा फंदा हमने सिलाई में लिया, फिर ये तीसरा फंदा, चौथा फंदा ये सिलाई में लिया, ये पांचवा फंदा, ये छठा फंदा और फिर ये सातवां फंदा। ये हमारे सात में से हमने सात फंदे ही बना लिए। उनको पीछे ले गए, फिर ये पांच फंदे हमारे गैप वाले, एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर ये फ्लावर वाले सात फंदे, इनको फिर से हमने उनको आगे कर कर खोल लेना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात।
अब ये देखें, सातों को एक साथ हमने ये उल्टा बनाया, पहला फंदा, ये एक बार ऊन घुमाई, दूसरा फंदा, फिर ये सातों में से डाली सलाई, तीसरा फंदा, फिर एक बार ऊन घुमाई, चौथा फंदा, ये पांचवा, फिर एक बार सिलाई पर छठा, और एक बार ये सातों फंदों के अंदर ये सातवां। सात में से सात फंदे हमारे बन गए, ऊन पीछे ले गए, ये फंदा सीधा, लास्ट में ये एस स्टिच भी सीधा। अब ये देखें तीसरी सिलाई हमारी बन गई। अब हम आ गए चौथी सिलाई पर। सिलाई रॉन्ग साइड की है पर पूरी सीधी बनेगी। ये देखें इस तरह से ये फ्लावर वाले फंदे भी एक एक कर कर सारे सीधे बनाएंगे हम। दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। अब ये गैप वाले भी सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर ये फ्लावर वाले आ गए। ये देखें, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात। अब ये देखें ऊन आगे कर कर एस स्टिच हम उल्टा बना लेंगे। ये design हमारा चार सिलाइयों में एक बार डल गया है। अब हमने गैप की सिलाइयाँ बनानी है चार। अब हम बेस कलर को अपने को लगा लेंगे और सारे फंदे सीधे बनाएंगे। अब ये देखें ये सिलाई पूरी सीधी बन गई। अब दूसरी सिलाई पूरी उल्टी बन जाएगी। वैसे ही ये हमारी छठी सिलाई है, चार सिलाइयाँ हमारे design की और फिर ये बेस कलर से दूसरी सिलाई है, तो वैसे छठी सिलाई है हमारी। अब ये सातवीं सिलाई है, चार सिलाई design की और गैप की तीसरी सिलाई, तो ये सातवीं सिलाई है। और ये सिलाई पूरी सीधी बनेगी और फिर आठवीं सिलाई पूरी उल्टी बनेगी। अब ये देखें चार सिलाई हमारी design की बन गई और चार सिलाई हमारी ये गैप बेस कलर से बन गई। अब अगला कलर हमने इसमें लगा लिया है। अब हम क्या करेंगे, अगला कलर लगाने के बाद फिर वैसे ही पहली सिलाई पूरी सीधी, कलर चेंज कर कर ये तीसरा कलर हमने लगाया। अगर दो कलर से आपको बनाना है तो सेम कलर को ही लगा करके पूरी सिलाई सीधी बना लेंगे।
ये देखें, पहली सिलाई हमने सीधी बना ली, दूसरे बार design की। अगर वैसे हम इसे गिनेंगे तो ये हमारी नौवीं सिलाई है। अब ये हमने फंदा उतारा उल्टी तरफ़ से और अब हमने सात फंदे सीधे बनाने हैं, सिंपल्स चार, पाँच, छ और ये सात। अब हमने सात फंदे डबल बल के साथ फ्लावर बनाने वाले, दो, तीन, चार, पाँच, छ और ये सात। अब फिर सात फंदे सिंपल सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ और ये सात। आगे ऊन स्टिच ये उल्टा बन गया। अब देखिए वैसे हमारी ये दस सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई, ग्यारहवीं सिलाई है और दूसरी बार design की हमारी ये तीसरी सिलाई है। ये सात फंदे हम सीधे बना लेंगे स्टिच उतार करके। दो, तीन, चार, पाँच, छ और ये सात। अब ये डबल वाले फन, बल वाले फंदे, ये फ्लावर वाले, ये हम खोल लेंगे। ये देखें इस तरह से अब इनको हमने ऊन को आगे किया और ये सातों फंदों को एक साथ हमने ये ले लिया सिलाई पर और ये एक बार ये उल्टा बनाया, फिर ये दूसरा फंदा इस तरह से घुमा करके लिया, तीसरी बार फिर ये सारे फंदों में डाल करके तीसरा फंदा, ये एक बार घुमा लिया चौथा फंदा, फिर ये इस तरह से डाल करके बनाया पांचवा फंदा, एक बार सिलाई पर से घुमा लिया छठा फंदा और फिर ये एक बार सारे फंदों में से सातवां फंदा, ये सात के सात फंदे हमने बना लिए, ऊन पीछे ले गए और ये वाले सारे फंदे हमारे सीधे बन जाएँगे। ये ग्यारहवीं सिलाई हमारी कंप्लीट हो गई। अब आ गई हमारी ये बारहवीं सिलाई। ये पहले ये वाले सात फंदे सीधे और फिर ये फ्लावर वाले सात फंदे भी सीधे और फिर अगले सात फंदे भी सीधे बनेंगे हमारे। ये देखें, इस सिलाई पे सारे फंदे एक एक कर कर हमने सीधे बना लेने। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ और ये सात। अब ये वाले फंदे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ और ये सात। ऊन आगे लास्ट का फंदा ये स्टिच उल्टा बना लिया। अब हमने बेस कलर से फिर से चार सिलाइयों का गैप डालना है। ये चार सिलाइयाँ हम एक सीधी, फिर उल्टी, फिर सीधी, फिर उल्टी बना लेंगे और फिर उसके बाद हम ये अपना design फिर से पहली सिलाई से रिपीट कर देंगे। ये सिलाई मैं एक बना करके फिर आपको दिखाती हूँ। ये देखें, ये एक सिलाई कंप्लीट हो गई। अब हम ये गैप वाली तीन सिलाइयाँ और बना लेते हैं, एक उल्टी, फिर सीधी, फिर उल्टी। अब ये देखें, ये गैप वाली चार सिलाइयाँ भी हमने बना ली। तो ये देखें, यहाँ से इस वाले design से हमने टोटल सोलह सिलाइयाँ बनाई हैं। इन्हीं सोलह सिलाइयों को हमने बार बार रिपीट करना है तो हमारा pattern आगे आगे बनता चला जाए। ये देखें, चार सिलाई का design, चार सिलाई का गैप, चार सिलाई का design, दो बार जो design डला है वो ही आगे रिपीट हो रहा है, यानी सोलह सिलाइयों को बार बार रिपीट करना है। फ्रेंड्स, अगर आपको ये मेरा pattern पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you friends.